नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में अपने बात करेंगे नर्सिंग पैरामेडिकल यानी मेडिकल डिपार्टमेंट से संबंधित जो मुख्य न्यूज़ हैं उनके बारे में। तो वीडियो को शुरू से एंड तक जरूर देखें ताकि कोई भी न्यूज़ है वो आपसे मिस ना हो। तो यहाँ पर सबसे पहले देख सकते हैं ये सिफू राजस्थान के द्वारा निकली हुई वैकेंसी, जिसमें आठ कैडर पर भर्तियाँ होनी है, दो कैडर की भर्तियाँ हैं वो दोबारा निकली हैं। तो देख सकते हैं फार्मासिस्ट के लिए आवेदन करने वाले छात्र हुए कम, नर्सिंग ऑफिसर के लिए अधिक फॉर्म आए। तो यहाँ पर देख सकते हैं तो राज्य कर राज्य स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण संस्थान सिफू को आठ भर्तियों को पूरा करवाने की जिम्मेदारी मिली है। इनमें pharmacist, nursing officer, lab technician, assistant radiographer, महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता, ANM, ophthalmic assistant, dental technician व ईसीजी टेक्नीशियन समेत आठ कैडर की मेरिट बेसिस पर करने के लिए सीधी भर्तियां की जाएंगी। लेकिन चौंकाने वाली जानकारी ये है कि पिछले साल फार्मासिस्ट भर्ती के लिए आवेदन करने वालों की संख्या अब करीबन चौबीस हज़ार से घटकर सत्रह हज़ार ही रह गई है। यानी जब भर्ती निकली थी पहली बार तो चौबीस हज़ार यहाँ पर फॉर्म लगे थे, लेकिन ये बीच में रद्द हो गई। उसके बाद दोबारा जब फॉर्म निकले तो उसमें सत्रह हज़ार ही फॉर्म आए हैं। दूसरी ओर नर्सिंग ऑफिसर में ये आंकड़ा चौहत्तर हज़ार से बढ़कर बयासी हज़ार एक सौ पचास पहुँच गया है। सीपी की ओर से गड़बड़ी रोकने के लिए किए जा रहे इंतजामों के चलते कई उम्मीदवारों ने आवेदन नहीं किया है। उल्लेखनीय कि राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की ओर से वर्ष 2018 में फार्मासिस्ट के पदों पर भर्ती के लिए शुरू की गई प्रक्रिया के तहत अठारह हज़ार नौ सौ पचानवे अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था। आरयूएचएस में एमएससी ऑप्टोमेट्री का कोर्स भी प्रारंभ होगा। तो देख सकते हैं आरयूएचएस यानी राजस्थान स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय की ओर से सत्तर दो हज़ार तेईस चौबीस में पैरामेडिकल संकाय में एमएससी ऑप्टोमेट्री का कोर्स प्रारंभ होगा। आरएचयू ने कोर्स प्रारंभ करने वाली संस्थानों से नवीन संबद्धता के लिए आवेदन मांगे हैं। संबद्धता शुल्क M pharma, MSc nursing, MSc paramedical courses के अनुसार लगेगी, लेकिन मापदंडों को पूरा करना होगा। अब देखो ये फार्मासिस्ट के जो पद हैं, इनमें अगर पोस्टें हैं या जो अप्लाई करने वाले हैं उनकी संख्या क्यों घटी, उसके मुख्य कारण है वो देख सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं फार्मासिस्ट भर्ती में आवेदन कम होने का पहला कारण मेरिट बेसिस पर सीधी भर्ती करने पर फ्रेशर की रुचि नहीं होना है, क्योंकि अनुभव वाले अभ्यर्थी को अधिकतम तीस बोनस अंक मिलेंगे। दूसरा, संविदा पर काम करने के साथ साथ लाइसेंस किराए पर देना, मुहर लगने के कारण जोन स्तर पर अधिकारियों की ओर से गड़बड़ी का अंदेशा के चलते अनुभव प्रमाण पत्र जारी नहीं करना है। तीसरा, दस्तावेजों में गड़बड़ी का डर है, ये मुख्य कारण है। तीन सौ की जगह डेढ़ सौ बेड का हॉस्पिटल है, ये भी इन्होंने कर दिया है। तो आर एच यू की ओर से बी पी टी के बाद इंटर्नशिप के लिए तीन सौ बेड मल्टी स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल के स्थान पर डेढ़ सौ बेड कर दिया गया है। यानी इन्हें आर यू एच एस की ओर से गठित कमेटी की मीटिंग में लिया गया है। आदेश दो हज़ार तेईस चौबीस की इंटर्नशिप के लिए तत्काल प्रभाव से लागू हो गए हैं। दूसरी न्यूज़ की बात करें तो ये देख सकते हैं ये नीट से संबंधित है।
तो देख सकते हैं नीट यूजी सरकारी कॉलेजों में पंद्रह प्रतिशत सीटें एआईक्यू के लिए रिजर्व, शेष पिचासी परसेंट सीटें राज्यों द्वारा भरी जाएंगी। तो जुलाई में शुरू होगी काउंसलिंग की प्रक्रिया, चार राउंड होंगे। यहाँ पर देख सकते हैं ग्यारह लाख पैंतालीस हज़ार नौ सौ छिहत्तर स्टूडेंट्स को रैंक के आधार पर मिलेंगे कॉलेज, देख सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं नेशनल टेस्टिंग एजेंसी एनटीए द्वारा नीट यूजी दो हज़ार तेईस रिजल्ट जारी करने के बाद अब स्टूडेंट्स काउंसलिंग की प्रक्रिया में भाग लेने की तैयारी कर रहे हैं। आधिकारिक सूचना के अनुसार सामान्य श्रेणी का नीट का top score OBC, SC, ST उम्मीदवारों के लिए पचास परसेंटाइल और चालीस परसेंटाइल है। इस बार कुल यहाँ पर देख सकते हैं बीस लाख सतासी हज़ार चार सौ उनचास स्टूडेंट सात मई को आयोजित नीट यूजी परीक्षा में शामिल हुए, जबकि आठ हज़ार सात सौ तिरपन स्टूडेंट छः जून को ही दोबारा परीक्षा में शामिल हुए। इनमें से सफल हुए ग्यारह लाख पैंतालीस हज़ार नौ सौ छिहत्तर स्टूडेंट्स की काउंसलिंग जुलाई में शुरू होगी। इसके लिए आधारिक website M C C dot N I C dot in पर रजिस्ट्रेशन जून के तीसरे सप्ताह से शुरू हो जाएंगे, यानी लगभग मान के चलो आप इक्कीस तारीख या बीस तारीख के लगभग स्टार्ट हो जाएंगे। तो काउंसलिंग में स्टूडेंट्स को रैंक के आधार पर मेडिकल कॉलेज अलॉट किए जाएंगे। काउंसलिंग के तहत देश के सभी सरकारी कॉलेजों में अखिल भारतीय कोटे के तहत पंद्रह फीसदी सीटें रिजर्व हैं। वहीं सरकारी मेडिकल कॉलेजों में बची पचासी परसेंट सीटों को राज्यों द्वारा भरा जाएगा। नीट काउंसलिंग राज्यों में अलग अलग होगी। राज्य नीट काउंसलिंग के लिए राज्य के नियम सरकारी कॉलेजों में एमबीबीएस में प्रवेश और निजी मेडिकल कॉलेजों में प्रवेश को नियंत्रित करेंगे। काउंसलिंग के दूसरे राउंड के बाद खाली सीटें राज्यों को लौटाई जाएंगी। तो यहाँ पर देख सकते हैं जुलाई माह में नीट यानी एआईक्यू यानी ऑल इंडिया कोटा काउंसलिंग प्रक्रिया शुरू होगी। इसके तहत एक दो मॉप अप और स्ट्रे वैकेंसी सहित कुल चार राउंड होंगे। नीट यूजी दो हज़ार तेईस काउंसलिंग के लिए योग्य उम्मीदवारों को पंजीकरण कराना होगा, जिसके तहत स्टूडेंट्स को पाठ्यक्रम के विकल्प भरे भरने होंगे और पंजीकरण शुल्क का भुगतान करना होगा। आवेदकों द्वारा भरे गए विकल्पों नीट दो हज़ार तेईस रैंक और सीटों की उपलब्धता और आरक्षण के आधार पर सीटें आवंटित की जाएंगी। एआईक्यू में नीट दो हज़ार तेईस काउंसलिंग के दूसरे राउंड के बाद खाली हुई सीटें राज्यों को लौटा दी जाएंगी। आगे देखते हैं काउंसलिंग रजिस्ट्रेशन के लिए इन दस्तावेजों की होगी जरूरत। तो NEET दो हज़ार तेईस admit card, NT score card या रैंक पत्र, कक्षा दस का प्रमाण पत्र और मार्कशीट, कक्षा बारह का प्रमाण पत्र और मार्कशीट, आईडी प्रूफ कोई भी हो फोटो वाला, आठ पासपोर्ट साइज फोटो, अंतिम आवंटन पत्र, जाति प्रमाण पत्र और पीडब्ल्यूडी जो प्रमाण पत्र है वो लागू हो। तो श्रेणी के अनुसार काउंसलिंग रजिस्ट्रेशन की फीस की बात करें तो सामान्य श्रेणी जो पंद्रह परसेंट ए क्यू केंद्रीय विश्वविद्यालय उसमें एक हज़ार रुपये होगी, डीम्ड के अंदर पाँच हज़ार रुपये होगी और जो रिफंडेबल फीस है वो पंद्रह परसेंट ए क्यू केंद्रीय विद्यालय में यहाँ पर देख सकते हैं दस हज़ार होगी और डीम्ड विश्वविद्यालय में यहाँ पर देख सकते हैं बीस दो लाख होगी। S C S T O B C P W D श्रेणी के लिए पाँच सौ रुपये होगी, नॉन रिफंडेबल फीस है ये। और डीम्ड के अंदर पाँच हज़ार होगी। और जो रिफंडेबल फीस है उसकी बात करें तो पंद्रह परसेंट ए क्यू है उनके लिए पाँच हज़ार होगी और जो डीम्ड यूनिवर्सिटी है उनके अंदर दो लाख होगी। कितनी सीटें कहाँ रिजर्व है देख सकते हैं। तो A I Q all India quota सरकारी सीटों का पंद्रह परसेंट डीम्ड और केंद्रीय विश्वविद्यालय की सौ परसेंट सीटें, E S I C, A F M C, AIIMS और जिपमेर सीटें ये रिजर्व हैं। तो राज्य कोटा जिसमें सरकारी सीटों का पचासी परसेंट, राज्य की निजी सीटों का हंड्रेड परसेंट है, देख सकते हैं ये रिजर्व सीटें हैं। उसके बाद देख सकते हैं दो हज़ार बाईस में एस एम एस की कट ऑफ रही छः सौ बासठ अंक, तेरह हज़ार रैंक तक भी सरकारी मेडिकल कॉलेज में मिला एडमिशन, देख सकते हैं यहाँ पर। तो हाई स्कोरिंग के कारण इस साल प्रदेश के कॉलेज की क्लोजिंग रैंक में बढ़ोतरी होना तय है। तो यहाँ पर देख सकते हैं किस कॉलेज की यहाँ पर जो मार्क्स है वो कितनी रही थी वो देख सकते हैं। तो प्रदेश के मेडिकल कॉलेज की कट ऑफ 2023 की संभावित है ये। तो एसएमएस की अनरिजर्व की छः सौ बासठ रही थी 2022 में, 23 में रहेगी छः सौ तिहत्तर संभावित है। ओबीसी की 2022 में 660 और 2023 में छः सौ इकहत्तर। ईडब्ल्यूएस की 2022 में छः सौ सत्तावन और छः सौ सड़सठ रहेगी 2023 में। एमबीसी की 640 और 2023 के अंदर छः सौ इक्यावन रहने वाली है। एससी की अगर बात करें तो 2022 में पाँच सौ चौरासी और 2023 में 600 रहने की आशंका है। एसटी की 2022 में पाँच सौ अठहत्तर और 2023 में पाँच सौ चौरानवे रहने वाली है। आरयूएचएस के अंदर बात करें तो 2000 अनरिजर्व कैटेगरी के लिए बात कर लेते हैं पहले। आरयूएचएस के अंदर 655 थी, अब 664 का अंदाज़ा है। और एसपीएमसी के अंदर 646 थी, अब छः सौ सत्तावन का जो अंदेशा है। और एसएनएमसी के अंदर छः सौ तिरालीस और छः सौ चौपन है। आरएनटी के अंदर छः सौ अड़तीस थी, इस बार छः सौ पचास होने का अंदाज़ा है। जेएलएन के अंदर छः सौ पैंतीस थी, इस बार छः सौ छियालीस होने का अंदाज़ा है। जीएमसी के अंदर छः सौ चौंतीस थी और इस बार छः सौ पैंतालीस का अंदेशा है। जीएमसी के अंदर छः सौ तीस थी पिछली बार और इस बार छः सौ बयालीस होने का ये अंदाज़ा है। एमबीसी की कट ऑफ सिर्फ लड़कों की यहाँ पर देख सकते हैं, बाकी ओबीसी की यहाँ पर देख सकते हैं आप, ये कट ऑफ रहने वाली है। ईडब्ल्यूएस की ये पिछली बार थी और इस बार ये रहेगी। एमबीसी की भी ये देख सकते हैं यहाँ पर, एससी की देख सकते हैं, एसटी की देख सकते हैं। इस प्रकार पूरी पूरी यहाँ पर कट ऑफ दे रखी है। 2022 की भी दे रखी है और यहाँ पर संभावित 2023 की भी दे रखी है। तो दोनों यहाँ पर कट ऑफ आप एक बार चेक कर सकते हैं। मेडिकल स्टडीज़ का बड़ा हब राजस्थान है, तो राजस्थान के यहाँ पर देख सकते हैं, राजस्थान के लिए खुशखबरी वाली बात है। तो नीट के साथ ही अन्य मेडिकल एग्जाम की तैयारियां राजस्थान में अन्य प्रदेश के मुकाबले बेहतर रहती है। वहीं कई मेडिकल संस्थान भी प्रदेश में खुल रहे हैं। सिर्फ साउथ इंडिया में ही राजस्थान से अधिक चिकित्सा संस्थान है। राजस्थान भी अब मेडिकल स्टडीज़ का हब बनता जा रहा है, ये देख सकते हैं।
काउंसलिंग से पहले आपको देख लेना एक बार कि आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए, वो एक बार ज़रूर चेक कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं पिछले साल पाँच सौ चौवालीस मार्क्स पर अलॉट हुई थी कॉलेज की पेमेंट सीट और इस बार छः सौ उन्नीस अंकों पर मिला धौलपुर कॉलेज सामान्य कैटेगरी में। तो ये देख सकते हैं ये अभी हो चुकी है, काउंसलिंग होनी बाकी है, रिजल्ट भी आ चुका है। तो इस प्रकार ये देख सकते हैं। और इससे संबंधित ये जो PDF है, आप PDF हमारे Telegram चैनल या WhatsApp Group से फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं और इसमें जो न्यूज़ दी गई है वो आप पढ़ सकते हैं। ये ऑफिशियल जो पेपर है दैनिक भास्कर और राजस्थान पत्रिका से ली गई न्यूज़ है, तो इसमें जो भी तथ्य है वो राजस्थान पत्रिका और दैनिक भास्कर के अनुसार ही है। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतनी ही बात करेंगे। मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नई भर्ती, एक नई न्यूज़, एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।